Hello everyone, this side Monika Yadav, hope you all good. आज की इस वीडियो में मैं आपको नाइन्थ क्लास की exercise 10.1 कराऊंगी। इससे पहले चैप्टर 1 और चैप्टर 2 मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ। अगर किसी का कोई क्वेश्चन रहता है तो चैनल पे चेक कर सकते हैं, मैं सभी वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ। ठीक है, मैंने देखा है कि मोस्ट ऑफ द स्कूल्स में ना क्या होता है, इसके बाद heron's formula पढ़ाया जाता है। बहुत ज़्यादा इजी ये चैप्टर है, ये दो दिन के अंदर ख़त्म हो जाता है। ठीक है, इसलिए मैंने इस चैप्टर को पहले लिया है। इसके अलावा सभी एक्सरसाइज मैं टाइम टू टाइम अपलोड कर दूंगी। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना। चलो अभी एक्सरसाइज करते हैं।
क्वेश्चन देखिए, a traffic signal board indicating school ahead in equilateral triangle with side A. यहाँ पे कोई ट्रैफिक सिग्नल बोर्ड है, वो इक्विलेटरल ट्रायंगल में बना हुआ है, जिस पे लिखा है स्कूल अहेड। एस ए लिख रही हूँ मैं, इसका मतलब है स्कूल अहेड इस पे लिखा हुआ है और बोला है इसकी साइड ए है। Find the area of the signal board using Heron's formula. और ये सिग्नल बोर्ड का आपको एरिया फाइंड आउट करना है heron's formula का यूज़ करके। If its perimeter is 180 centimetre, what will be the area of the signal board. अगर इसका पैरामीटर 180 डिग्री है तो सिग्नल बोर्ड का एरिया क्या होगा। देखो, हम पैरामीटर को यूज़ करके भी heron's formula लगा सकते हैं, बट क्वेश्चन में बोला है हमें heron's formula से इस सिग्नल बोर्ड का एरिया निकालना है विद साइड ए। ठीक है, मतलब साइड हमें ए यूज़ करनी है। Okay, side of equilateral triangle equal है ए। heron's formula में चाहिए हमें सेमी पैरामीटर, तो हम सेमी पैरामीटर निकालते हैं। पैरामीटर क्या होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल का? Side plus side plus side, सारी साइड ए ही है ना, और हमें निकालना है सेमी पैरामीटर, इसलिए इसको डिवाइड बाई टू करेंगे। हमारे पास आता है थ्री ए अपॉन टू। ठीक है, area of the signal board, Heron's formula हमें यूज करना है, under root semi perimeter into S minus A into S minus B into S minus C. चलो आगे करते हैं, अंडर रूट का साइन लगाएंगे। एस हमारे लिए होता है सेमी पैरामीटर, जो हमने निकाला है three A upon two, then bracket लगाएंगे, एस वापस से सेमी पैरामीटर के लिए है और ए साइड के लिए है। ट्रायंगल में तीन अलग अलग साइड होती है ना, तो इसलिए ए बी सी लिखा हुआ है, बट ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है और इसकी साइड हमें गिवन है ए, तो हम यहाँ पे हर बार three A upon two minus A लिखेंगे। ओके, आगे सोल्व करते हैं थ्री ए अपॉन टू, इसको एलसीएम लेके जैसे हम सब्ट्रैक्ट करते थे वही करेंगे। एलसीएम टू आया, ऊपर three a minus two a, यही काम सभी ब्रैकेट में करेंगे हम। Three a minus two a upon two, three a minus two a upon two, equal का साइन लगाएंगे, रेडिकल का sign, three a upon two minus करेंगे तो क्या बचेगा, a upon two into a upon two into a upon two. ठीक है, रूट हटाना है तो हम पेयर बनाएंगे। देखो इस थ्री ए अपॉन टू को हम इंटू में लिख लेते हैं, इस थ्री को अगर हम इसको अगर हम इसको ऐसे लिखे three into a upon two तो भी ये थ्री ए अपॉन टू है ना। ठीक है, पेयर बनाते हैं, ए अपॉन टू का एक पेयर बन रहा है, ए अपॉन टू का एक पेयर बन रहा है। A upon two into a upon two, ये तो हमारा रेडिकल से बाहर निकल गया है और रेडिकल के अंदर क्या है, थ्री। इस तरह से हमारे पास आता है। रूट थ्री को हम आगे लिख लेते हैं, रूट थ्री और नीचे डिनोमिनेटर के रूप में क्या आ रहा है, टू टू ज़ा फोर अपॉन फोर ए स्क्वायर। ये हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया होता है जो कि हमने heron's formula से इन्वेंट किया है। आप इसको याद कर लीजिए, टेंथ में आपके बहुत काम आने वाला है। और साथ ही में अगर एक नंबर का क्वेश्चन आता है तो आप इसमें सीधी वैल्यू रख के आप एरिया निकाल के दोगे। ओके, क्वेश्चन में हमें पैरामीटर दिया हुआ है, यहाँ हम लिखेंगे perimeter of equilateral triangle, triangle equal है 180 सेंटीमीटर। पेरीमीटर इक्विलेटरल ट्रायंगल का क्या होता है, थ्री ए इक्वल है 180 सेंटीमीटर के। थ्री की ट्रांसपोजिंग करेंगे इस तरह से, ए हमारे पास आ जाएगा 60 सेंटीमीटर। ए हमारे पास 60 सेंटीमीटर है। यहाँ लिखेंगे एरिया ऑफ सिग्नल बोर्ड जो निकाला था हमने, क्या निकाला था, root three upon four into side square. अभी हम साइड रखेंगे, ठीक है, root three upon four, side क्या है हमारे पास 60, स्क्वायर है इसलिए टू टाइम सिक्सटी रखेंगे। ओके, टू के टेबल से काटेंगे, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, ज़ीरो का ज़ीरो, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, ज़ीरो का ज़ीरो।
थर्टी को थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन हंड्रेड और रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो इंटू रूट थ्री लिखते हैं। ये एरिया है इसलिए स्क्वायर सेंटीमीटर में आंसर देंगे। ओके,
तो जैसे मैंने पहले करवाया था अटेम्प्ट तो आपको इसी तरीके से करना है, बट कुछ बच्चों को ना वो तरीका समझ में नहीं आता, तो मैं एक और तरीका भी आपको बता देती हूँ। अगर आपको वो तरीका समझ में आ गया तो आप दो मिनट की वीडियो आगे बढ़ा के सेकंड वाला क्वेश्चन देख सकते हैं। ठीक है, हमें दे रखा है perimeter of equilateral triangle that is equal to 180 centimetre. यहाँ से साइड निकाल लेंगे हम।
साइड क्या होगा, 180 सेंटीमीटर को थ्री से डिवाइड कर देंगे 60 सेंटीमीटर। साथ में हम पैरामीटर निकाल, सेमी पैरामीटर निकाल लेते हैं। heron's formula में लगाने के लिए हमें सेमी पैरामीटर चाहिए ना, तो 180 को 2 से डिवाइड करेंगे 90 सेंटीमीटर। अभी heron's formula से एरिया निकालेंगे। एरिया ऑफ ट्रायंगल इक्वल है under root S into S minus A into S minus B into S minus C. Semi perimeter जो कि 90 आया है into 90 minus 60 into 90 minus 60 into 90 minus 60। Root का साइन भी लगा देते हैं, ठीक है, रूट का साइन लगाएंगे पहले। 90 इंटू 90 में से 60 जाएगा तो 30 इंटू 30 इंटू 30, ठीक है। 30 के ही पेयर बन रहे हैं, 90 को भी हम 30 में फैक्टराइज कर लेते हैं। थ्री थर्टी ज़ा नाइन्टी होता है, 30 इंटू 30 इंटू 30। स्क्वायर रूट का साइन हटाना है तो हमें पेयर बनाने हैं। 30 का पेयर बन रहे हैं देखो दो, तो 30 इंटू 30 रूट से बाहर आ जाएंगे, इंटू रूट थ्री आएगा। 30 इंटू 30 कितना हुआ, 900 इंटू रूट थ्री। एरिया है तो स्क्वायर सेंटीमीटर में हमारा आंसर आता है। ओके, सेकंड क्वेश्चन देखिए, the triangular side walls of a flyover have been used for advertisement. आप लोग जब भी फ्लाईओवर की साइड में से जाते हो तो आपने देखा होगा ना कि, अ, फ्लाईओवर पे जो ट्रायंगुलर साइड है उस पे कुछ ना कुछ पेंट हुआ रहता है, लाइक बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ या और भी बहुत सारी चीज़ें बड़ी बड़ी ब्रांडों की एडवर्टाइज होती रहती है। तो वही इसमें बोल रहा है कि जो ये ट्रायंगुलर साइड है ना फ्लाईओवर की, इस पे एडवर्टाइजमेंट की जा सकती है The sides of the walls are, तो जो है साइड दी हुई है दीवार की, क्या दे रखी है, 122 मीटर, 22 मीटर, 120 मीटर। The advertisement yield an earning of 5000 per metre square per year. जो, अ, एडवर्टाइजमेंट का खर्चा है वो 5000 पर मीटर स्क्वायर के लिए एक साल के लिए है। A company hired one of its wall for 3 month. एक कंपनी इस दीवार को 3 महीने के लिए लेती है एडवर्टाइज करने के लिए। How much rent did it pay, तो उसको कितना रेंट पे करना होगा ये हमें बताना है। ओके, एरिया निकालना है तभी हम रेंट बता पाएँगे ना, क्योंकि एरिया के अकॉर्डिंग रेंट बताया गया है यहाँ पे। लाइक ऐसे बताया है 1 मीटर स्क्वायर पे 5000 रुपीज़ पे करने होंगे पर ईयर के अकॉर्डिंग। ओके, तो हमें क्या निकालना है, इस दीवार का एरिया निकालना है। और दीवार के हमें मेजरमेंट दे रखे हैं 122, 22 मीटर और 120 मीटर। चलो अभी क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले हम लिखते हैं sides of triangular walls are, क्या क्या साइड दे रखी है, 122 मीटर, देन 22 मीटर और लास्ट वाली साइड कितने की है, 120 मीटर की। हमें एरिया निकालना है तो हम heron's formula का यूज़ करेंगे। इसके लिए हमें सेमी पैरामीटर चाहिए। तीनों साइडों को ऐड करेंगे और डिवाइड बाई 2 कर देंगे। 122 प्लस 22 प्लस 120 डिवाइड बाई 2। ऊपर इनको ऐड करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, 264 मीटर, और उसको डिवाइड करेंगे 2 से तो ये हमारे पास आएगा 132 मीटर। सेमी पैरामीटर हमारे पास आ गया है। अब हम एरिया निकालेंगे। Area of the triangular wall, Heron's formula लगाएँगे हम।
चलो अब heron's formula में वैल्यू रखते हैं। अंडर रूट सेमी पैरामीटर कितना है 132 into 132 minus first side क्या है 122 into 132 minus second side क्या है हमारी 22 into 132 minus third side क्या है 120। चलो अभी नेक्स्ट पेज पे करेंगे। सबसे पहले रेडिकल का साइन लगा देते हैं 132 और 132 में से 122 माइनस करेंगे तो हमारे पास कितना बचेगा 10 इंटू यहाँ माइनस करेंगे तो हमारे पास 110 बचेगा इंटू और इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास 12 आएगा। ओके, चलो अभी हम प्राइम फैक्टराइज करते हैं। 132 को प्राइम फैक्टराइज करेंगे, 2 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 11 हमारे पास आएगा। टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और ट्वेल्व को इलेवन से मल्टीप्लाई करते हैं तो 132 हमारे पास आता है। ओके, 10 को ऐसे ही रहने देते हैं और 110 को 11 इंटू टेन कर देते हैं। ओके, और 12 को कर देते हैं फैक्टराइज, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। ओके, पेयर बनाते हैं, यहाँ 2 पेयर में है और ये वाला 3 इस वाले 3 के साथ पेयर में है, 11 इस 11 के साथ पेयर में है और 10 इस 10 के साथ पेयर में है और ये 2 भी पेयर में है। सभी हमारे पास पेयर में है तो रेडिकल का साइन हट जाएगा, पेयर में से एक एक नंबर नीचे आएगा। 2 के देखो दो पेयर थे, एक यहाँ एक यहाँ, इसलिए 2 इंटू टू कर देते हैं। 3 का सिर्फ 1 पेयर है, इंटू थ्री कर दिया। 11 का भी 1 पेयर है, इंटू इलेवन और 10 का एक पेयर है। इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो 1320 मीटर स्क्वायर में हमारे पास एरिया आ जाता है। ठीक है, rent for 1 year per metre square that is equal to 5000। देखो 1 ईयर में 12 मंथ होते हैं, यूनिटरी मेथड यूज करके हम 1 मंथ का रेंट निकालेंगे। Rent for 1 month per metre square that is equal to 5000 को हम किससे डिवाइड करेंगे, एक साल में 12 महीने होते हैं, 12 से।
एक महीने का आ गया। अभी हम तीन महीने का रेंट निकालेंगे क्योंकि हमें क्वेश्चन में तीन मंथ का रेंट बताना था। Rent for three months per metre square. अभी पहले हम पर मीटर स्क्वायर का निकाल रहे हैं, ठीक है। फाइव थाउजेंड अपॉन ट्वेल्व, इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री मंथ का रेंट आ जाएगा हमारे पास। थ्री के टेबल से काटते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर के टेबल से काटते हैं, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर फाइव जा ट्वेंटी और वन ज़ीरो की ज़ीरो। अभी जितने एरिया को उन्होंने हायर किया था ना, उसका हम रेंट निकाल के देंगे। यहाँ लिखेंगे rent for three months
For 1320 meter square.
देखो वन मीटर स्क्वायर के लिए तो था वन थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी, तो इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे जितने भी एरिया का रेंट हमें निकालना है वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास रुपीज़ में आंसर आएगा sixteen lakh fifty thousand rupees. Question three करते हैं। There is a slide in a park, one of its side walls has been painted in some color with a message, keep the park green and clean. If the side of the wall are 15 meter, 11 meter and 6 meter, find the area printed in color. यहाँ पे हमें देखो स्लाइड दिया हुआ है, स्लाइड की फिगर भी दी हुई है, ये एक ट्रायंगल में है ये फिगर। हमें ट्रायंगल का एरिया निकालना है तो हम heron's formula यूज़ करेंगे, जिसके लिए सबसे पहले हमें सेमी पैरामीटर चाहिए, that is equal to A plus B plus C divide by two. Side क्या क्या दिया हुआ है हमें, फिफ्टीन मीटर, बी वाली साइड इलेवन मीटर और सी वाली साइड सिक्स मीटर। इनको ऐड करते हैं तो थर्टी टू मीटर अपॉन टू आएगा, टू के टेबल से काट देंगे, सिक्सटीन मीटर हमारे पास सेमी पैरामीटर आ गया। हमें वो एरिया फाइंड आउट करके देना था जिसपे पेंट होना है, तो हम यहाँ लिखेंगे the area to be painted. Heron's formula लिखेंगे हम, और फिर heron's formula में वैल्यू रखेंगे हम जो साइडें दी हुई है। सेमी पैरामीटर जो कि हमारे पास 16 आया है, 16 में से माइनस करेंगे 15, एक ब्रैकेट में एक ब्रैकेट में 16 में से माइनस करेंगे 11 और लास्ट वाले ब्रैकेट में 16 में से माइनस करेंगे 6। नेक्स्ट पेज पे करते हैं, चलो। अंडर रूट 16 इंटू 16 में से 15 गया तो 1 ही हमारे पास बचा। 16 में से 11 माइनस करेंगे 5 और 16 में से 6 माइनस करेंगे तो 10। प्राइम फैक्टराइज कर लेते हैं हम। 16 को तो हम 4 इंटू फोर ही लिख लेते हैं, 4 इंटू फोर पेयर बन गया ना ये, 1 को छोड़ भी सकते हैं हम। 5 इंटू टू फाइव या टेन होता है, ठीक है। पेयर देखो, एक तो 4 का पेयर बन रहा है, एक 5 का पेयर बन रहा है। 4 इंटू फाइव रेडिकल के बाहर आ जाता है और रेडिकल के अंदर हमारे पास 2 रह जाता है। इस तरह से 20 इंटू अंडर रूट टू एरिया है तो स्क्वायर मीटर में हमारा आंसर आता है।